घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ट्रैवलिंग करते समय यदि आपको उल्टियाँ आती हैं या सिर दर्द होता है तो किस तरह से आप इसको आसानी से अवॉइड कर सकते हैं या इस परेशानी से किस तरह से आप बहुत आसानी से अपने आप को बचा सकते हैं। दोस्तों, कई लोगों को ट्रैवलिंग करते समय उल्टियाँ आती हैं। ऐसे में ये लोग अपने दोस्तों के साथ घूमना फिरना बिल्कुल बंद कर देते हैं और इग्नोर करने लगते हैं। कहीं जाना उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। सफ़र में उल्टियाँ या सिर दर्द होने पर आपके सफ़र का सारा का सारा आनंद खो जाता है और बहुत ही बुरा लगता है ऐसे में। दोस्तों, ऐसे में यदि आप यहाँ इस वीडियो में बताए गए नुस्खों को अपनाते हैं तो आप आसानी से इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं सफ़र में होने वाली उल्टियों और सिरदर्द की समस्या से छुटकारा दिलाने वाले घरेलू और बिल्कुल आसान उपाय। पहला उपाय है अदरक का इस्तेमाल करें। दोस्तों, सफ़र में यदि सिरदर्द होता है या उल्टियाँ आती हैं या आपका जी मचलाता है, तब आप अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े को अपने मुंह में रख लीजिए और चाहें तो इसके साथ में आप काला नमक अदरक के साथ मिलाकर भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप अदरक की चाय भी पी सकते हैं। यह उपाय आपको उल्टी और सिर दर्द की समस्या से आसानी से छुटकारा दिला देता है। दूसरा उपाय यह है कि किताब ना पढ़ें और मोबाइल से भी दूर रहें। दोस्तों, सफ़र करते समय यदि आप किसी किताब को पढ़ते हैं या मोबाइल को चलाते हैं तब आपका जी मिचलाना शुरू हो जाता है और आपको चक्कर आने लगते हैं। सफ़र के दौरान ये कार्य ना करना भी आपको उल्टी या जी मचलाने जैसी समस्याओं से बहुत आसानी से बचा लेता है। तीसरा उपाय, पुदीने का इस्तेमाल करें। यदि आप सफ़र पर जाने से पहले अपने रुमाल में मिंट यानी पुदीने का जो तेल होता है उसकी कुछ बूंदें छिड़क लें और सफ़र में उसे सूंघते हुए जाएं, तो ऐसा करने से आपको सफ़र में सिरदर्द या उल्टी की समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी। और चौथा उपाय, खाली पेट सफ़र बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, जब घर से जब आप निकलें तो खाली पेट ना निकलें और ना पेट भरकर भोजन करें।
दोस्तों, इसमें दोनों ही चीज़ें हानिकारक हैं जो उल्टियों को और सिरदर्द को न्योता देती है। जब आप घर से निकलें, ना तो खाली पेट होना चाहिए और ना ही इतना ज़्यादा भरा हुआ होना चाहिए कि आपको उल्टियाँ आने लगें। दोस्तों, ऐसा करने से आपके पेट या सिर में गैस बन जाती है तथा आपको उल्टी या सिर दर्द की समस्या हो जाती है। इसके अलावा आप सफ़र में गाड़ी की खिड़की के पास में बैठें, ऐसा करने से आपको सिरदर्द या उल्टी जैसी समस्याएं नहीं होंगी। दोस्तों, ये थे चार बेहतरीन उपाय। आप इन्हें अपनाकर आप कहीं भी घूम सकते हैं बिंदास और आपको कभी भी कोई भी रास्ते में ट्रैवलिंग करते समय कोई परेशानी नहीं होगी और आपको दोस्तों के साथ जाने में शर्मिंदगी शर्मिंदगी का सामना भी नहीं करना होगा। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताए गए उपाय आपको अच्छे लगे हों तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।